नमस्कार, मैं हूं गरिमा। आज के cinema show में हम बात करेंगे Ranveer Singh और प्रशांत वर्मा की फिल्म के बजट और नाम से जुड़े अपडेट की। साथ ही आपको बताएंगे क्या किंग से shahrukh Khan का लुक leak हो गया है और साथ ही Akshay और प्रियदर्शन की अगली फिल्म में फीमेल लीड के लिए किन एक्टर्स की चर्चा है ये भी बताएंगे। तो चलिए शुरू करते हैं आज की खबरों का सिलसिला। शुरुआत एक दुखद खबर से। दिग्गज फिल्मकार रॉजर कॉर्मन का निधन हो गया है। वो अट्ठानवे साल के थे। रॉजर ने लिटिल शॉप ऑफ हॉरर्स और attack of the crab monsters जैसे कम बजट वाली क्लासिक फिल्में बनाने में मदद की। इसके साथ ही उन्होंने Martin Scorsese, Francis Ford Coppola और जेम्स कैमरन जैसे फिल्म मेकर्स और जैक निकलसन, पीटर फोंडा और विलियम शैटनर जैसे चर्चित एक्टर्स को ब्रेक दिया। फ्रांसिस फोर्ड कपोला की फिल्म मेगालोपोलिस का कांस फिल्म फेस्टिवल में वर्ल्ड प्रीमियर होने जा रहा है। उससे पहले कॉन्स्टेंटिन फिल्म्स ने इसके डिस्ट्रीब्यूशन राइट्स खरीद लिए हैं। ये कंपनी इस फिल्म को जर्मनी, स्विट्जरलैंड और ऑस्ट्रिया जैसे देशों में रिलीज करेगी। वहीं ईगल पिक्चर्स मेगालोपोलिस को इटली और स्पेन में डिस्ट्रीब्यूट करेगी। बॉक्स ऑफिस वर्ल्ड वाइड में छपी रिपोर्ट के मुताबिक जूनियर एनटीआर और ऋतिक रोशन ने अपनी आने वाली फिल्म war 2 का मुंबई शेड्यूल पूरा कर लिया है। फिल्म में दोनों के साथ में कुछ इंटेंस और हाई ऑक्टेन एक्शन सीन्स होने वाले हैं। इसे अयन मुखर्जी डायरेक्ट कर रहे हैं। बॉलीवुड हंगामा ने एक सोर्स के हवाले से बताया है कि अर्जुन कपूर 12 साल बाद यशराज टैलेंट मैनेजमेंट एजेंसी से अलग हो गए हैं। अब मैट्रिक्स आईईएस प्राइवेट लिमिटेड नाम की एजेंसी उनका काम देखेगी। सोर्स ने बताया कि अर्जुन अब दूसरे रास्ते तलाशना चाहते हैं। भविष्य में अगर कोई स्क्रिप्ट सही लगती है तो आदित्य चोपड़ा और अर्जुन कपूर जरूर साथ में काम करेंगे। तेलुगु 360 नाम के एक वेब पोर्टल ने अपनी खबर में बताया कि Ranveer Singh और प्रशांत वर्मा जल्द अपनी अगली फिल्म पर काम शुरू करने वाले हैं। फिल्म का बजट 300 करोड़ के आसपास होगा। बताया जा रहा है कि मेकर्स ने फिल्म का नाम ब्रह्म राक्षस फाइनल कर लिया है। फिल्म को कई भाषाओं में रिलीज किया जाएगा। अक्षय कुमार और प्रियदर्शन 14 साल बाद साथ में फिल्म करने जा रहे हैं। ये एक हॉरर कॉमेडी फिल्म होगी। मिड डे में छपी रिपोर्ट के मुताबिक डायरेक्टर फिल्म में Akshay के ऑपोजिट फीमेल लीड की तलाश कर रहे हैं। इसके लिए आलिया भट्ट, कीर्ति सुरेश और कियारा आडवाणी के नामों की चर्चा है। फिल्म के इस साल दिसंबर में फ्लोर पर जाने की खबरें हैं। सिद्धार्थ कन्नन को दिए एक इंटरव्यू में दिल पे मत ले यार की शूटिंग का किस्सा सुनाते हुए मनोज ने कहा, वो समय हम सभी के लिए बहुत कठिन था। फिल्म की शूटिंग के दौरान लोगों ने हंसल मेहता के मुंह पर स्याही भी फेंकी थी। मुझे बुरा ये लगा कि हंसल को इस प्रोटेस्ट से गुजरना पड़ा। हंसल को तो ये नहीं पता, लेकिन जब ये सब हुआ तो मैं अपने बाथरूम में गया और खूब रोया। मैं सोच रहा था कि उनके जैसे इंसान के साथ ऐसा कैसे हो सकता है। आमिर खान की फिल्म सरफरोश के 25 साल पूरे होने पर मुंबई में स्क्रीनिंग हुई। इस मौके पर नसीरुद्दीन शाह ने मीडिया से बातचीत की। उन्होंने फिल्म में गजल गायक गुलफाम हसन का किरदार निभाया था। नसीर ने कहा, आज भी मुझे लोग Facebook पर मैसेज करके कहते हैं कि आप ही असली गुलफाम हसन हैं। सरफरोश पाकिस्तान में भी खूब पसंद की जाती है। मुझे लगा था कि लोग मुझे जूते मारेंगे। रविवार को Shahrukh Khan, सुहाना खान और अगस्त्य नंदा एयरपोर्ट पर नजर आए। ये लोग कोलकाता नाइट राइडर्स के मैच के बाद मुंबई वापस लौटे थे। इस दौरान shahrukh Khan का लुक लोगों के बीच चर्चा का विषय बना हुआ है।
Shahrukh Khan ने एक ओवरसाइज्ड हुडी पहनी हुई है और उससे उन्होंने अपना चेहरा भी कवर किया हुआ है। इस दौरान वो सॉल्ट एंड पेपर लुक में नजर आए, जिसे देखकर फैंस का कहना है कि ये सुहाना खान के साथ उनकी फिल्म King का लुक हो सकता है, जिसे वो सीक्रेट रखना चाहते हैं। ई टाइम्स की एक रिपोर्ट में बताया गया है कि अक्षय कुमार की film welcome to the jungle का सेट गोरेगांव के रॉयल पाम्स में 10 एकड़ में बनाया गया है। कश्मीर के शहर की बारीकियों को ध्यान में रखते हुए सेट को बनाया गया है। फिल्म को अहमद खान डायरेक्ट कर रहे हैं। वेलकम टू द जंगल 20 दिसंबर 2024 को सिनेमाघरों में रिलीज होगी। ई टाइम्स की खबर के मुताबिक दिव्या खोसला की फिल्म हीरो हीरोइन में राजीव खंडेलवाल का कैमियो हो सकता है। ये छोटा लेकिन महत्वपूर्ण रोल होगा। हीरो हीरोइन इसी नाम से बनी तेलुगु फिल्म का हिंदी रीमेक है। फिल्म में परेश रावल और सोनी राजदान जैसे एक्टर्स भी नजर आएंगे। अब आ रही आज की फिल्म रिकमेंडेशन की। आज की फिल्म है मुकुंदन उन्नी एसोसिएट्स, मलयालम फिल्म है। एक वकील और केसेस के लिए उसके स्ट्रगल की कहानी है। डिज्नी प्लस हॉटस्टार पर देख सकते हैं। बताइएगा कैसी लगी। आज के सिनेमा शो में इतना ही, दीजिए इजाजत, कल फिर होगी मुलाकात। मैं हूं गरिमा, आप देख रहे हैं Lallantop Cinema. शुक्रिया।